फ्रेंड्स मा दुर्गा सक्ती की प्रतीक हैं जो सभी प्रकार की बुरी सक्तियों और बुरे विचारों से हम सब की रच्छा करती हैं मा दुर्गा की उपस्थिती में नाकारत्मक विचार और ताकत के अस्तितों मिठ जाते हैं देवी दुर्गा को एक सेर या बाग पर सवार दिखाये जाता है यह संकेत है साहस और बीरता का जो देवी दुर्गा सक्ति का मूलतत्व है नव दुर्गा यानि दुर्गा सक्ति के नव रूप जब हम सब जीवन में बाधाओं या बौधिक अवरोधों का सामना करते हैं त दोस्तो आज के अपने इस वीडियो में हम आपको मा देवी दुर्गा के नौ सोरूपों का अर्थ और उससे जुड़ी विशेषता वत लाने वाले हैं तो चलिए दोस्तो बिना कोई देरे की वेश शुरू करते हैं इस वीडियो को और देते हैं आपको जानकारी देवी दु कर निर्भय और सांत होता है, सक्ति का प्रभाह सैल पुत्री नौ दुर्गा में पहली देवी हैं, सैल यानि पत्थर इस रूप को सैल सिखर भी कहा जाता है, मा सैल पुत्री परवत सिखर की बेटी है, मा दुरुगा का दूसरा रूप है ब्रहम चारिणी, ब्रह्मा का अर्थ है अनंत और चर्य का अर्थ है चलना यहां ब्रह्म चर्य का अर्थ हुआ अनंत में चलना स्वयम को मात्र सरीर नहीं मानना चाहिए हम अपनी विश्तृत प्राकृति को जाने और स्वयम को एक प्रकास पुंज माने संसार में आप कुछ इस तरह चले जैसे कि आप ही ब्रम्हांड हो आप जितना खुस होंगे आपको अपनी काया का उतना ही कम एहसास होगा देवी की विशेस्ताओं का आवाहन करने के लिए हमारी चेतना अनंत में विस्तार पाती है और अनंत में बिचरन करने लगती है उस स्थिती में आप बहुत जोस और साहस सकती के विसुधziękuję को दरसाते हुए देवी को कुमारी के रूप में दिखाया गया है, जो स्वतंत्र वन नवीन हैं, और जो किसी के नियंत्रन में नहीं है, मां दुर्गा का तीसरा सुरूप हैं, मां, चंद्र गहंटा, फ्रिंज्ट्स, नवरात्री के तीसरे दिन देवी चं चंद्रमा धारन करती हैं, चंद्रमा का संबंध बुद्धी से है, और घंटा सतर्कता का प्रतीक है, जिस प्रकार चंद्रमा घटता बढ़ता है, उसी प्रकार मस्तिस्क भी आस्थिर रहता है, चेतना संगठित होने से मस्तिस्क एक अस्थान पर केंद्रित हो जाता है, और इससे उर्जा में ब्रधी होती है, जब सतर्कता की गुनवक्ता और दिर्धता की ब्रधी होती है, तो मस्तिस्क आभुसन के समान हो जाता है, वह यदि सांती और समबेदना में उपस्थित है, तो दुख, कष्ट, भूख, आदी में भी उसका साथ बना रहेगा, इसका सार य ही है कि चाहे सुख मिले या दुख, हमें हर परिस्थिती को समान रूप से देखना चाहिए, यही माचंदर गहंटा का अभिप्राय है, देवी दुर्गा का चोठी सरूप हैं माकुसमांडा, ब्रम्हांड की स्रिजनात्मक सक्ति की प्रतीक, माकुसमांडा अर्थात, कुम समाया हुआ है, यह हमें उच्चतम प्रान प्रदान करती है, जो ब्रित के समान पुर्ण है, प्रकट और अप्रकट दोनों ही सुखतम से बिसाल तक, माकुसमांडा को कु यानि छोटा और स यानि उर्जा यह ब्रम्हांड उर्जा से ब्याप्त हैं, एक छोटा सा बीज दुर्गा की पाँचमी स्चुरूप है, मा असकंद माता, असकंद या प्रभु सुब्रमन्यम की मा असकंद माता कहलाती हैं, गोद में बालक असकंद को लिए माता को सेर पर सवार दिखाया जाता है, इनका यह रूप साहस और करुना का प्रतीक है असकंद अर्थात कुसल असकंद भी हमारे जीवन में ग्यान और क्रिया सीलता के एक साथ आने के भाव को दरसाता है यदि जीवन में कठिन परिस्थिती आती है तो क्या करना चाहिए समस्या के समाधान के लिए हमें अपने ग्यान का इस्तमाल करना चाहिए जब आप बुद्धी मता से कारे करते हैं तब असकंद ततो प्रकट होता है असकंद माता कौसल करुना और साहस की प्रतीक हैं देवी दुर्गा की छठी सोरूप है कात्याइनी दोस्तो अन्याय और अज्यानता को मिटाने का संदेश देवी मा का यह रूप देवताओं के क्र की अपना एक महतपुर्ण अस्थान हैं अच्छा क्रोध बुद्धी मता से संबंधित है और बुरा क्रोध भावनाओं और स्वार्थ से अच्छा क्रोध व्यापक दृष्टिवोध से आता है यह अन्याय और अज्यांता को मिटाने का संदेश देता है अन्याय और नकरत् को मिटाने के उद्देश से जो क्रोध उत्पन होता है वह देवी मा का त्याइनी का ही प्रतीक है देवी दुर्गा की सात्मी सुरूप है मा काल रात्री जो ज्यान और तत अश्ठता का संदेश देती हैं दोस्तो काल अर्थात समय स्रिष्टी में घटित होने वाली सभी घट का साक्षी है समय रात्री अर्थात गहन विश्राम या पुर्ण विश्राम तन मन और आत्मा के अस्तर पर आराम बिना विश्राम पाए आप दिप्तिमान कैसे होंगे मा काल रात्री गहनतम विश्राम के उस अस्तर का प्रतीक हैं जिससे आप जोस पा सकें ये देवी आपक इस स्वरूप में ज्यान, गमन, प्राप्ती और मोक्ष का संदेश छिपा है। मा महा गौरी हमें विवेक परदान करती हैं जो जीवन सुधा समान हैं। निस्कपटता से सुधता प्रकट होती है। मा महा गौरी परतिभा और निस्कपटता का मिश्रन हैं। ये परमानंद औ और मुक्ष प्रदान करती हैं। दोस्तों सभी सिद्धियों की दाता मां दुरगा के नौमी सवुरूप माता सिद्धि दात्री का है। ये सभी प्रकार की सिध्धियों को देने वाली हैं, इनकी पूजा करने से ब्यक्ति को सभी सिध्धियां प्राप्त हो जाती है, इस पूर्य संसार में उसके लिए कुछ अप्राप्य नहीं होता है, उसमें इस ब्रह्मांड पर विजय प्राप्त कर लेने की छमता आ जाती है, तो दोस्तो यह थी जानकारी मा देवी दुरगा के नौ सो रूपों से जुड़ी हुई और चलते चलते दोस्तो आप सभी को हमारी तरब से नवरात्र की हार्दिक बधाई और मंगल मै सुभकाम नाएं तो उम्मीद करते हैं फ्रेंडस आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूलिएगा और दोस्तो ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े है ग्यानवर्धिक वीडियो देखते रहने के लिए अफ मारे इस चैनल ग्यानमंधन को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा अफ मारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टी मीडियो लेकर आते रहेंगे तो फिर जुड़े रहे है अफ मारे इस चैनल के साथ और देखते रहे जानते रहे धन्यवाद जय हिंद